अज़ा आज आपको जो तुड़ा आवाज में प्रोब्लम होगा तो कि यहां भगल में बोरिंग हो रहा हैं पिसले हो सकता आवाज में कुछ प्रोब्लम हो तो अपको फिर्खी बंक करें चलिए अब आवाज थोड़ा कमा रहा होगा लें कोई तिकत ने आज बर मेनेज करेंगे तो हम लोग पढ़ रहे थे किसके बारें पढ़ रहे थे हम लोग पढ़ रहे थे मेंजरिंग इस्टूमेंट की बारे में सब्सक्राइनल कि इस्टूमेंट की बारे में हम लोग जान लिया थे की कैसे किसका पेमाना होता है कैसे चल्व करता है को सब्सक्राइब के इसको करते हैं है नाजन परकार यरें है। जो वैसा टर्क जो इस फेंडल और जो पहमाना को जो सुई को जो सांक्यतिक है उसे पहमाना तक लेजाने खेलिए जो बलकारे करता है या जो टर्क कारे करता है उसी को हम लोग डिपलेक्टिंग टर्क के नाम से जानते हैं 걸로 करता है जो फिर फिरसे जीरो पर लाने के लिए जो टॉर्क लगता है उसको हम कंट्रोलिंग टॉर्क करते हैं और ज़ो कांटे को कंपनल जैसे हिपता इतार है तो हम लोग मापने में िो करतनाई होगा कुन तो दूर करने के लिए ऐख प्रकार के ठोप लगाय जाते हैं या लगते हैं वसको जो हम लोग नाम के नाम से जानते हैं। यह r python कई प्रकार से होता है आगर एपटार से करेंगे यह फेक जल हो जाएगा सब्षि करनомина को ईपनी खुरी करेंगे ठो patents क्रe深ky करेंगे यॉलिंग की चकती दोरा घंर युक जाएगा आज हम लोग जानेंगे कि मीटर के प्रकार के होते हैं मीटर जो हैं दो प्रकार करते हैं एक को बोलते हैं moving coil instrument और दूसरा को बोलते हैं moving iron instrument मोवी वक बुम्हिंग बायत कि बुम्हिंग आज रहन इसको सौर्ट में हम लोग MC टाइप बोलते हैं और इसको MI टाइप बोलते हैं क्या बोलते हैं दो प्रगात आउता है एक को MC टाइप बोलते हैं दूसरे को MI टाइप MC मतलब Moving Coil और MI मतलब Moving Iron ठीक है ये किस पर कारी करता है ये केवल DC पर कारी करता है केवल DC पर कारी करता है और Moving Iron ये दौनों पर कारी करता है ये AC और DC दौनों पर कारी करता है यह C-D-C दौनों परकार करता है क्या दो प्रकार का इस्ट्रुमेंट होता है एको बोलते हैं M-C दूसरे को बोलते है M-I एक क्यूंग भीन ईंस्ट्यूमेन कर सब्सक्रय। यह की हरा। वैसं इसमस्य कई सब्सक्राते दमांभी सब्सक्राइब, इसा समस्य काएके है? इसका जो आंतरिक पतिरोज होता है कि कम होता है इसका आंतरिक पतिरोज कम होता है और इसका आंतरिक पतिरोज क्या होता है इसका आंतरिक पतिरोज जाता होता है बत्विरोड जादा होता है ठीक है? इसका अनुति पत्विरोड कम होता है और जो M.I.T. का रहे हैं इसका पत्विरोड जादे होता है इसका पैमाना अनुकार्थिक होता है इसका एमाना अनुपातिक होता है अनुपातिक होता है मतला जैसे यह है जितना दूर एक से लेकर के 10 तक होगा उतना है दूर 20 होगा उतना है दूर 30 होगा, उतना ही रूप, चालीस होगा, और उतना ही रूप में 4 होगा, ठीक है, ये क्या का अलाथार है, ये अनुपार्थिक का अलाथ है, और ये अनुपार्थिक नहीं होता है, ये जो प्रमाना है, जैसे जैसे बढ़ते जाएगा, बैसल चैसे वो दूरी उसके बढ़ते जाएगा, जैसे यहान एनुपार्थिक नहीं होता है, भी थूड़ा है, धूर। पीरी दूरएड दूर में जाकर शिर्प traitor xd यह और दूर जाकर चावीज होगा इस और रणुर में जाकर के 50 होगा मतलब यह दूरी देरेद दिर्का होगा बढ़ते जाएगा इसको को प्यक्ति है अनुपासिक नहीं बोटी है कि हो no कि इसका प्रमान जो हOoh I mean यहाई इसका प्रमाना मीं रखाग मुदड़ा रंता है कि जितने दूर में दस है उतना ही दुर 10 और 20 के बीच, उतना हैं दूरी 20 और 30 के बीच, उतना हैं दूरी 30 और 40 के बीच, लेकिन यहां जितना दूरी 0 से 10 के बीच है, उससे जादे दूरी होगा 10 से 20, फिर उससे जादे दूरी होगा 20 से 30, उससे जादे दूरी होगा 20 से 40, अनिकि इसकी प्यमाना अनुपार्तिक न कि नैज्स तरिक इसकार मना इसका ऑगा जाष कि इसकी माउंस इसके इसकी इसकी मांक्स पिंगे गया हsong पढ़ाई जा सकती और इसकी माप्सिमा नहीं पढ़ाई जा सकती इसकी माप्सिमा नहीं पढ़ाई जा सकती ठीक है ये अंतर है ये सब सारब चीज आप नट करेंगे इवार किसे सुनेंगे आप मीटर दो प्रकार का होता है एक होता है M-C टाइप और एक होता है M-I टाइप M-C टाइप moving coil instrument और M-I टाइप moving iron instrument moving coil केवल और केवल DC को माप सकता है इसमें केवल DC का परियोग होता है लेकिन M-I टाइप इसमें AC-DC दोनों का परियोग होता है इसमें दोनों माप सकते है moving coil में पैमाना अनुपातिक होता है और moving iron में अनुपातिक नहीं होता है मुविंग पॉयल में इसकी माप स्कीमा को बढ़ाया जा सकता है लेकिन मुविंग आयरंड में माप स्कीमा को बढ़ाया नहीं जा सकता है इसका आंत्रिक प्रतिरोज कम वता रहा है और मुविंग आयर्स का प्रतिरोज जादे इसको आप पड़ापड़की से नौट करें और इतना चाहिए तो आप लिख सकते हैं इसका तो बनाव यह कम मज़ित होता हो यह कम और इतना चाहिए तो लिख सकते हैं यह क्या होता है यह कम मजबूत होता है यह क्या होता है यह जाते मजबूत होता है यह मजबूत होता है मजबूत होता है क्या होता है यह स्क्रॉण में होता है यह स्क्रॉण होता है ठीक है इसमें कुंडली मूब करता है, इसमें कुंडली मूब करता है, मतलब इसमें जो क्वाइल है, वो ही मूब करता है, लेकिन इसमें आयान मूब करता है, I look a किसमें खुअि करने कुम करता है, मुणें कुम बूहता है। इसलिए इसर्ग शी को मुवीaste करते है और इसलिए आना है,श्यके इसलिए इसलेख बोब हना करता है। इसमें कुंदले इसके रगता है। चाइन आज जो हख़ूं , एकुंदली इसकेור . है!!! कुंडली इस्तीर हो राता है इसमें कुंडली मुपनता है और इसमें कुंडली स्तीर होता है इसमें विदुद खपत का मुपनता है रेजिस्टेंस का में विदुद खपत का मुपनता है विदुद खपत का मुपनता है और इसमें फपर जादियों कि फपर जायता होता है क्योंकि है यह सीच चीज सारा चीज है आज आवा जाने के कारत प्रसा के च्वाप मस्कूस हो रहा है बतरह अब है आथा उस संद्बान इच पराइगे आ चीजली नहीं रखते हैं हुगे प्रस्शी हम सें आद है क्या पड़े हम लूग मेजरइंग इच्ट्रूमेंट के बा रहे में देख रहे हैं मेंजरिंग इस्टुमेंट के बारे में मेंा बाले पढ़ी तिh primary instrument होता है और secondary instrument होता है primary instrument सिर्फ सुछसक का कारी करता है लेकिन secondary instrument map को दरसाता है magnitude और दिशा का भी दरसा को ठीक है, मैंके इंचुर मतलब कितना उसका माप है, वो भी दर सकता है, यह जो दूईतर प्रकार का है, यह तीन प्रकार का होता है, एक को होता है, इंडिकेटिंग, दूसरा इंडिकेटिंग और रिकॉर्डिंग, इंडिकेटिंग सिर्फ इंडिकेट करता है, करता है कंट्रोलिंग टोर्ट को पीछे लिए जाने के लिए करता है और डेंपिंग टोर्ट को इलने डूलने से बचाता है इसी में आता है दो प्रकार का, एक होता है MC, एक होता है MI, MC moving coil, MI moving ion, MC, जो है, सिर्फ DC पर यूज़ोता है, MI, AC, DC, दोनों पर यूज़ोता है, ये कम मज़ूत होता है, MI, जादे मज़ूत होता है, इसका पैमाना अनुपार्तिक होता है, और MI part का पैमाना उनुपार्तिक नहीं होता है, ये सब सारा चीज़ है, आज इतना है, मेतने अगली क्लास में हमारे साथ चुड़ने के लिए आप सब को बहुत बहुत होता है,